तो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ ये हैदराबादी शाही बिरयानी की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं, लेकिन इतना सिंपल और इतना इजी तरीका है, आपको विश्वास नहीं होगा, वो भी आप बनाएंगे कुकर में। Hello friends, welcome back to my channel.
Friends, आज का जो रेसिपी है उम्मीद करते हैं आप लोग को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं इसके लिए क्या क्या सामग्री चाहिए। तो हम यहाँ लिए चार प्याज, और प्याज जो है सो छील करके अच्छी तरह से धोने के बाद इसे काट के रख लिए हैं। और साथ में दस से बारह लिए लहसुन का कली, चार से पाँच लिए हरी मिर्च, हाफ चम्मच लिए यहाँ पर जीरा, दो छोटे इलायची लिए, एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, छोटा सा टुकड़ा लिए जावित्री, चार लौंग लिए और एक बड़ी इलायची। और साथ में हम यहाँ पर लिए 600 ग्राम चिकन, और चिकन को पहले अच्छी तरह से धो करके वॉश करके रख लिए हैं। यहाँ पर बिरयानी को टेस्टी बनाने के लिए इसमें और भी कुछ सामग्री ऐड करेंगे जो बाद में बताते हैं हम आपको। तो चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ चावल लिए, तो यहाँ तीन कप चावल से हम बना रहे हैं इसी कप से। तो इसे धो करके आधा घंटा के लिए रख देंगे। बिरयानी बनाने से पहले ये बहुत ही ज़रूरी है कि चावल धो के आप रख लें, ताकि चावल जो है सो कुछ पानी सोख कर ले, कुछ चावल जो है सो फूल जाए। तो चलिए सबसे पहले तो यहाँ पर चावल धो के रख लेते हैं। तो कम से कम तीन चार पानी से इसे धो करके रख देंगे। तो यहाँ चावल जो है अच्छी तरह से धोने के बाद इसे ढक करके रख देते हैं साइड में। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम बिरयानी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर लिए कुकर, तो हम कुकर में बनाएंगे बिरयानी। शाही बिरयानी है लेकिन बनाएंगे हम कुकर में, बहुत ही ईजी है और बहुत ही टेस्टी बनता भी है। तो कुकर में जब घी गर्म हो जाए, तीन चम्मच घी डालें, तो इसमें डाल दीजिए गोटा गरम मसाला। पहले हम जीरा डाल दिए और सारे मसाला जितना भी गोटा गरम मसाला था हल्का सा क्रश करके डाले हैं। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है बिरयानी में। और साथ में यहाँ पर डाल दिए हम हरी मिर्च और लहसुन जो लिए थे उसे गोटा ही डालें। लहसुन डालने के बाद कम से कम दो मिनट इसे ज़रूर पकाएं, इससे लहसुन में जो है बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, टेस्ट आता है। और साथ में डालेंगे यहाँ पर कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी बिल्कुल भी स्किप ना करें फ्रेंड्स, इससे दस गुना बढ़ जाएगा आपका बिरयानी का टेस्ट। तो हम यहाँ पर बना रहे हैं यहाँ पर हैदराबादी शाही दम बिरयानी, तो कुछ तो अलग टेस्ट होना चाहिए। तो चलिए अब इसमें डाल देते हैं प्याज, और प्याज डालने के बाद इसे लाल होने तक भूनेंगे। जब भी आप बिरयानी बनाते होंगे तो प्याज को फ्राई करना पड़ता है, लेकिन हम यहाँ पर सेहत का भी ख्याल रखते हुए प्याज को भी फ्राई नहीं किए हैं, लेकिन हम यहाँ कम तेल में ही इसे यहाँ पर भून लेंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है। तो चलिए जब तक प्याज यहाँ भून रहा है तब तक हम लोग मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक चम्मच लिए हम हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर। और उसके बाद हम डालेंगे इसमें ये बिरयानी मसाला। तो आप कोई भी कंपनी का बिरयानी मसाला ले सकते हैं और एक बड़े चम्मच ही डालेंगे इसमें बिरयानी मसाला। ज़्यादा मसाला का भी यूज़ यहाँ पर हम नहीं कर रहे हैं। तो चलिए यहाँ छोटा चम्मच था इसीलिए हम यहाँ पर डेढ़ चम्मच डालें। और इन सबको डालने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं ताकि मसाला जो है सो पानी में कुछ देर फूल जाए। तो चलिए यहाँ जो प्याज है आपको दिख रहा होगा कि बहुत ही हद तक पक चुका है, सेवेंटी परसेंट पक चुका है। तो यहाँ पर हम दो बड़े साइज़ का टमाटर का यूज किए हैं और टमाटर के साथ साथ यहाँ पर इसमें डाल देंगे नमक। टमाटर के साथ साथ नमक डालने से टमाटर जो है सो बहुत ही जल्दी गल जाता है, पकने में टाइम बिल्कुल नहीं लगता। तो जब तक टमाटर यहाँ पक रहा है बाकी का काम कर लेते हैं। लेकिन फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़रूरी काम है। यहाँ पर चावल जो धो के हम रखे थे करीब आधा घंटा हो गया है तो उसमें डाल देते हैं एक चम्मच घी। हम बड़ा चम्मच से डालें, अगर छोटा चम्मच है तो डेढ़ चम्मच डालिए, क्योंकि biriyani जब भी बनाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं उसको पका लेते हैं वो पहले, लेकिन हम यहाँ पकाएंगे नहीं, इसमें डाल दिए घी। इससे बिल्कुल चावल जो है आपका टूटेगा नहीं, क्रैक्स नहीं होगा और खिला खिला सा biriyani बनेगा। तो चलिए यहाँ जो है सो टमाटर भी गल चुका है। तो अब इसमें डाल देंगे मसाला जो घोल के रखे थे पहले। तो कोई भी मसाला जो ड्राई यूज करे तो उसे 10 मिनट पहले घोल दे, इससे क्या होता है मसाला जो है फूल जाता है और टेस्टी बनेगा आपका सब्जी। तो चलिए यहाँ जो मसाला है जो हम यहाँ पर लो फ्लेम पर पकाएंगे 10 मिनट, यानी कि तब तक पकाएंगे जब लगे मसाला से तेल ना दिखने लगे। तो यहाँ जो देखिए थोड़ा थोड़ा तेल यहाँ दिखने लगा है। तो इसमें डाल देते हैं चिकन। और चिकन में ना हम हल्दी डाले हैं ना नमक डाले हैं। नमक डालने से क्या होता है कि चिकन जो है सो तुरंत पानी छोड़ने लगता, तो फिर जूसी चिकन हम इसमें नहीं बना पाते, इसीलिए यहाँ पर कुछ भी नहीं डाले। अब मसाला जब तैयार हो गया तो इसमें डाल दिए यहाँ पर चिकन और हाई फ्लेम पर 10 मिनट पकाएंगे इसे। तो हाई फ्लेम पर पकाए हैं 10 मिनट और 15 से 20 मिनट पकाए हैं लो फ्लेम पर। चिकन जो है बहुत अच्छी तरह से पक चुका है। लो फ्लेम पर ही पकाइएगा लास्ट में 10 मिनट के बाद फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान दीजिएगा। और इधर हम कोयला जो है सो भी रख दिए हैं गैस पर। इसमें अब जो है सो हमको दम लगाना है। तो चिकन से जो है बहुत अच्छी तरह से तेल जो है सो रिलीज हो चुका है। dumbiryani बनाना है और दम ना लगाएं ऐसा तो हो नहीं सकता। तो कोयला जो है सो यहाँ पर जब तक लाल हो रहा है अच्छी तरह से कोयला को लाल कीजिएगा। तो चलिए तब तक हम लोग क्या करते हैं आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो एक कटोरी या अल्युमिनियम फॉइल इस तरह से ले करके और यहाँ पर हम डाल देते हैं कोयला। और कोयला डालने के बाद बटर या घी एक चम्मच आप उस पर डाल दीजिए और बटर या घी डालने का तुरंत ढक दीजिएगा। 5 मिनट तक इसे ढके रहने दीजिएगा फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छा खुशबू जो है सो आपका किचन में इससे फैलेगा, बहुत ही अच्छा इससे फ्लेवर आ जाता है चिकन में। तो लीजिए यहाँ जो है 5 मिनट बाद खोल के हम आपको दिखा रहे हैं। तो अब यहाँ जो है इसे निकाल करके साइड करके रख देते हैं। बस अब जो है मेरा चिकन तैयार है। और ये चावल जिसमें हम घी मिला के रखे थे तो देखिए बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आया है इसमें, बहुत ही खिला खिला सा चावल है। हम इसमें डाल देते हैं। और चावल डालने के बाद बहुत हल्के हाथ से हम यहाँ पर पकाएंगे इसे, क्योंकि चिकन मेरा ऑलरेडी पका हुआ है। तो हम हल्के हाथ से 2 से 3 मिनट ही भूनना है, उससे ज़्यादा नहीं भूनेंगे। अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ा सा पुदीना का पत्ती और इन सबको डाल करके अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो 2 से 3 मिनट यहाँ पर हो चुका है। तो अब इसमें डालेंगे पानी। तो हम यहाँ पर गर्म पानी का यूज कर रहे हैं, ठंडा पानी का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन गर्म पानी का यूज कर रहे हैं। और पानी डालेंगे जितना चावल उसका डबल पानी। और इन सबको डालने के बाद कुकर को बंद कर देंगे और कुकर में एक सीटी आने देंगे। एक सीटी के बाद यहाँ पर आप गैस बंद कर दीजिएगा। 10 मिनट के लिए उसे छोड़ देंगे जब तक कि गैस जो है सो खुद से रिलीज ना हो जाए। उसके बाद इसे खोलेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ बन के तैयार हो गया मेरा dumbiryani.
कम समय में, सबसे बड़ी बात है बहुत कम टाइम में बनाए हैं। अगर आप dumbiryani बनाते हैं, hyderabadidumbiriyani, तो उसमें तीन से चार घंटा लगता है, लेकिन हम एक घंटा भी नहीं लगा और यहाँ dumbiryani बनके तैयार है। बिल्कुल वही स्वाद, वही टेस्ट बनेगा, कम समय में बनेगा और कम मेहनत में बनेगा। तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप इसे बना के ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स, आप अगर एक बार कुकर में इस तरह से बना लिए तो गारंटी सिर्फ कुकर में ही dumbiryani बनेगा। इसके बाद आप चार घंटा मेहनत नहीं करने वाले हैं। तो इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो नई रेसिपी में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।